Hello welcome back to Guidely. तो NICL assistant का नोटिफिकेशन अभी थोड़ी देर पहले आपका आउट हो चुका है, जिसमें टोटल 500 पोस्ट आपको देखने को मिल रही है। इसका एग्जाम डेट क्या होती है, एज लिमिट, किसको यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए, सब कुछ यहाँ पे इस वीडियो में डिटेल में देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि इसकी जो एग्जाम डेट है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। रजिस्ट्रेशन आपका 24 अक्टूबर से जो 11 नवंबर तक चलने वाला है, जिसमें 500 पोस्ट है। साथ ही में जो आपका ऑनलाइन एग्जाम फेज़ वन का एग्जाम डेट्स यहाँ पे लिखा गया है, थर्टी नवंबर को आपका एग्जाम यहाँ पे होने वाला है। तो आपके पास यहाँ पे तकरीबन 40 डेज है प्रीलिम्स एग्जाम के लिए, और जो आपका फेज़ टू मेंस एग्जाम है वो 28 दिसंबर को यहाँ पे आपका हो जाएगा। तो इसकी प्रोसेस बहुत फास्ट चलने वाली है। तो चलिए आगे देखते हैं डिटेल में इसकी जो नोटिस है वो आप हम स्क्रीन पर देखेंगे। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे वैकेंसीज की हम बात कर ली जाए तो इस टेबल में सबसे ज़्यादा वैकेंसीज आपको कहाँ पे दिख रही है, तो देखिए यहाँ महाराष्ट्र जो है उसमें आपको सबसे ज़्यादा यहाँ पे वैकेंसीज देखने को मिल रही होगी। 52 यहाँ पे वैकेंसीज है। और यहाँ पे जो लैंग्वेज टेस्ट है वो या बहुत स्ट्रिक्ट होता है। तो लैंग्वेज आपको ये जिस भी स्टेट से आप अप्लाई करेंगे उसकी आपको लैंग्वेज यहाँ पे जो टेस्ट होगा वो सीरियस होगा, वो लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। तो लैंग्वेज यहाँ पे स्टेट के हिसाब से आप देख सकते हैं, और जहाँ पे आप वैकेंसीज ज़्यादा देख रहे हैं वो भी आप अपने स्टेट की यहाँ पे चेक कर सकते हैं। टोटल वैकेंसीज की बात कर ली जाए तो 500 आपको दिख रही होगी स्क्रीन पर, आप अपने स्टेट की और जो लैंग्वेज है वो मैच कर सकते हैं। तो चलिए आगे हम इंफॉर्मेशन जो बाकी है वो देख लेते हैं। एज लिमिट की यहाँ पे हम बात करते हैं तो जो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो सबसे पहले आप यहाँ पे इंडियन नेशनल होने चाहिए, या फिर बाकी सारी भी चीज़ें आप दे, देख सकते हैं। एज लिमिट की हम यहाँ पे बात कर ले तो देखिए 21 ईयर्स से 30 ईयर्स के बीच आपकी एज होनी चाहिए एज ऑन फर्स्ट अक्टूबर 2024। तो कट ऑफ डेट आपकी क्या रहेगी, तो 1 अक्टूबर 2024 से पहले आपके यहाँ पे 30 ईयर नहीं होने चाहिए, तब आप इसमें एलिजिबल है। तो यहाँ पे मिनिमम 21 से 30 ईयर्स। और जो एज रिलैक्सेशन बाकी सारी ऑर्गेनाइजेशन में होता है वैसे ही यहाँ पे आप देख सकते हैं 5 ईयर से लेके यहाँ पे एस सी एस टी को 5 ईयर्स और ओ बी सी को 3 ईयर्स का यहाँ पे जो रिलैक्सेशन है वो मिलेगा। अब चलिए आगे हम इंफॉर्मेशन डिटेल में देख लेते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखिए आप, ग्रेजुएशन आपका यहाँ पे मिनिमम होना चाहिए। देखिए candidate must pass the minimum qualification graduation in any discipline, मतलब सिर्फ ग्रेजुएशन होना चाहिए, कोई भी यहाँ पे आपको परसेंटेज का क्राइटेरिया देखने को नहीं मिल रहा है। अब कुछ और जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो इस नोटिफिकेशन में जो जो दी गई है, बाकी सारी जो फॉर्म्स की डिटेल है, ई डब्ल्यू एस की डिटेल्स है, वो हम ये टेलीग्राम पर हम पूरा नोटिफिकेशन शेयर कर देंगे, वहाँ जाके आप डिटेल में चेकआउट कर सकते हैं। अब चलिए हम एग्जाम पैटर्न की बात कर लेते हैं। तो देखिए फेज़ वन आपका एग्जाम तो प्रीलिम्स है वो इंग्लिश, रीजनिंग और यहाँ पे क्वांट आपका जैसा बैंकिंग का प्रीलिम्स होता है वैसा ही होगा, ऑब्जेक्टिव होगा। इसके देखिए क्वेश्चन और मार्क्स सेम ही रहेंगे, थर्टी क्वेश्चन का इंग्लिश रहेगा, थर्टी फाइव थर्टी फाइव का क्वांट रीजनिंग रहेगा, जैसे पीओ का या क्लर्क का प्रीलिम्स होता है वैसे। सभी का यहाँ पे सेक्शनल टाइमिंग भी दिया गया है और इंग्लिश हिंदी में भी आपको देखने को मिलेंगे। इंग्लिश के अलावा जो पेपर्स है वो। साथ ही में आपका जो मेंस का एग्जाम पैटर्न है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जैसे आरआरबी में होता है वैसे ही यहाँ पे आप देख सकते हैं। रीजनिंग इंग्लिश जो आपका क्वांट है, जीए और कंप्यूटर, वो आप स्क्रीन पर डिटेल में देख सकते हैं। इसके 200 टोटल मार्क्स रहेंगे और सभी ऑब्जेक्टिव रहेंगे और 120 मिनट्स यहाँ पे सेपरेट टाइमिंग के साथ आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर आप आरआरबी का एग्जाम दे रहे हैं तो आप ये भी एग्जाम दे सकते हैं। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं और बाकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो शामिल कर लेते हैं। तो देखिए जो टेस्ट मैंने बताया था आपका रीजनल लैंग्वेज टेस्ट यहाँ पे होगा और इसके बेस पर ही आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। अगर इसमें आप फेल होते हैं तो आपको यहाँ पे सिलेक्शन नहीं मिलेगा। तो जो भी स्टेट में आप अप्लाई करें तो उसकी जो लैंग्वेज दी गई है वो आपको यहाँ पे आनी चाहिए। इसके आगे जो इंफॉर्मेशन है वो देख लेते हैं। तो देखिए आप यहाँ पे जो स्टेट वाइज सेंटर कौन से रहेंगे वो स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो चलिए हम और कुछ जो इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन है, फीस कितनी रहेगी तो देखिए एस सी एस टी के लिए यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ और जो बाकी सारे कैंडिडेट्स हैं उनके लिए एट फिफ्टी रुपीज़ रहेगी। इसके साथ साथ जो एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है वो आप स्क्रीन पर डिटेल्स देख देख सकते हैं। अब चलिए जो आपकी जॉब है उसके बारे में डिटेल्स देख ले देख लेते हैं। सैलरी जो प्रोबेशन पीरियड है वो सिक्स मंथ का रहेगा आपके, और साथ ही में जो आपका बॉन्ड पीरियड है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपको बॉन्ड अमाउंट यहाँ पे देना होगा अगर आप छोड़ देते हैं तब। अब इसकी जो सैलरी है वो देखिए twenty two thousand four zero five यहाँ पे आपकी बेसिक पे रहेगी और तो टोटल जो मेट्रो सिटी में टोटल अभी के हिसाब से थर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ आपको मिलेंगे। लेकिन अभी इसका वेज रिवीजन है वो आपको 2025 में देखने को मिलेगा। इसके बाद आपकी जो सैलरी है वो लगभग 50,000 के आसपास चली जाएगी। तो ये हिडन अपॉर्चुनिटी है क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा ही सोचेंगे कि 39,000 ही सैलरी है इसकी, लेकिन इसका वेज रिवीजन बहुत जल्दी होने वाला है। उसके बाद यहाँ पे 50,000 के आसपास टोटल ग्रोस सैलरी है वो चली जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको सेव करके रखनी है। इसके बाद जो इंफॉर्मेशन है फॉर्म कैसे भरना है वो आप सारी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। साथ ही में अगर आपको ये एग्जाम देना है तो आपको guidely कैसे हेल्प करेगा, तो guidely के यहाँ पे यूट्यूब पर बहुत सारे फ्री क्लासेस चल रही है। साथ ही में जो मॉक टेस्ट हो, हो गए पर्टिकुलरली इस NICL assistant के आपको मॉक टेस्ट अभी देखने को मिल रही है। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है, तो वहाँ जाके जो मॉक टेस्ट है वो 149 में आपको मिल जा मिल जा रहा है, तो वो जाकर बाय करना ना भूलें। नीचे आपको लिंक मिल जाएगा। सबसे सस्ता जो ऑफर है वो अभी एक्टिव है, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ जाके देख सकते हैं। कोई भी डाउट है इस नोटिफिकेशन के बारे में तो आपको कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। Final thanks for watching.